दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Maharashtra के सीएम uddahv thackeray के एक और बड़े मंत्री को अपने पद से इस्तीफा देने का टाइम आ चुका है और ये मंत्री और कोई नहीं बल्कि anil parab हैं, जो कि इस टाइम महाराष्ट्र में ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं। आप सबको पता होगा कि जो anil parab हैं इनके खिलाफ में एक बहुत ही बड़ा आरोप लगाया गया था, जहां पर बोला गया था कि दपोली में ये जो है इलीगल तरीके से एक रिजॉर्ट बना रहे थे, जिस पर को लेकर महाराष्ट्र रिवेन्यू डिपार्टमेंट के द्वारा कार्रवाई की जा रही थी, यानी कि छानबीन की जा रही थी। और अब जो है महाराष्ट्र रिवेन्यू डिपार्टमेंट के द्वारा स्टेट एंटी करप्शन को इंफॉर्मेशन दिया गया है कि anil parab ने जो भी वो रिजॉर्ट बनाया था वो सच में पूरी तरह से इलीगल है। यही नहीं, anil parab ने जो भी वहां पर रिकॉर्ड दिखाए थे कि वो जो है एक कृषि लैंड नहीं है, एग्रीकल्चर लैंड नहीं है, या जो भी इंफॉर्मेशन उन्होंने दी थी वो भी पूरी तरह से फेक है। आपको बता दूं कि anil parab ने, अ, ये ज़मीन जो है बयालीस सौ वर्ग मीटर की ज़मीन जो है anil parab ने दो हज़ार सत्रह में खरीदी थी, लेकिन जैसे ही विवाद उत्पन्न हुआ, मतलब कि दो हज़ार बीस में दिसंबर में जब इनके खिलाफ में कंप्लेन दर्ज कराई गई कि ये जो है इलीगल तरीके से इस प्रॉपर्टी को इन्होंने खरीदा है और साथ में ही यहाँ पे रिजॉर्ट बनाया जा रहा है जो कि इलीगल है, तो इन्होंने तुरंत ही इसको जो है एक सदानंद कदम नाम के व्यक्ति को बेच दिया। दिसंबर दो हज़ार बीस में इनके खिलाफ में तीन दिसंबर के करीब करीब कंप्लेन दर्ज कराई गई थी। उसी दस से पंद्रह दिन के अंदर अंदर इन्होंने वो जमीन सदानंद कदम नाम के एक व्यक्ति को बेच दिया है। अब जो है सदानंद कदम जो कि अभी प्रेजेंट टाइम का ओनर है, उसके खिलाफ में नोटिस भेजी गई है, मतलब कि उसने जो इलीगल वहां पर रिजॉर्ट बना रहा है तो नवाब, ओ, सॉरी, anil parab के ऊपर कार्रवाई ना होकर अब जो है सदानंद कदम के ऊपर कार्रवाई की जा रही है। देखते हैं जो भी हो, आने वाले टाइम पे पूरा का पूरी तरह से खुलासा होगा ही। ऐसा तो है नहीं कि anil parab पूरी तरह से बच जाएगा। और ये कंफर्म हो रहा है कि उन्होंने दो हज़ार बीस में दिसंबर में जब इनके ऊपर आरोप लगने स्टार्ट हुए उसके बाद इन्होंने वो जो है सेल किया है, तो कहीं ना कहीं से आने वाले टाइम पे anil parab के ऊपर भी कार्रवाई होगी। और हो सकता है कि अगर ये मामला बहुत ज़्यादा आगे बढ़ा तो anil parab को अपने पद से इस्तीफा भी देना पड़ेगा, क्योंकि अभी तो ये कंफर्म हो गया कि वो जो भी रिजॉर्ट बनाया जा रहा था वो पूरी तरह से फेक था, मतलब कि वो पूरी तरह से इलीगल था और उसके जो रिकॉर्ड भी थे वो भी पूरी तरह से इलीगल थे। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।